हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT ka bazar पर। दोस्तों renuka sugar की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों renuka sugar के स्टॉक में डेफिनेटली आपको एक अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिल रहा है एंड डेफिनेटली आज के दिन एट द एंड आपको स्टॉक में एक स्पाइक देखने को मिला है। करंटली 30% के आपको डिस्काउंट पर आपको ये स्टॉक मिलता हुआ देखने को मिल रहा है। और क्या होंगे 17 फरवरी के टारगेट, इस वीडियो में आपको सारी जानकारी जानने को मिलेगी। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करके जरूर जाएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स खबरों की बात करें तो आपको पता ही होगा कि कंपनी, इथेनॉल प्रोडक्शन जो है उसकी कैपेसिटी को एक्सपांड कर रही है अठानी और मुनोली में। तो ये कंपनी का जैसे रिजल्ट आउट हुए थे वैसे ही दोस्तों एक कंपनी ने ड्राफ्ट जारी किया था और डेफिनेटली काफ़ी पॉजिटिव बात निकल कर आ रही है। वहीं करंटली अगर अपन देखें तो 30.25 के करेक्शन पर आपको ये शेयर मिल रहा है, 30.25% ये आपको शेयर नीचे मिल रहा है from its 52 week high. And अगर अपन मोमेंटम की बात करें तो ये महीने में 12% की गिरावट आपको स्टॉक में देखने को मिली है। एंड फ्रेंड्स अब अगर मार्केट्स की बात करें तो आज आप देख सकते हैं मार्केट में ज़्यादा तेज़ी तो नहीं, बिल्कुल फ्लैट क्लोजिंग आती हुई देखने को मिली है, बट हायर लेवल से आज मार्केट 100 पॉइंट से ज़्यादा गिरा है। लेकिन उसके बावजूद भी renuka sugar का स्टॉक लगभग आपको 2% ऊपर मिलता हुआ देखने को मिला है। एंड अगर अपन बात करें दोस्तों स्टॉक के इंट्राडे हाई की तो अड़तालीस रुपये साठ पैसे का स्टॉक का इंट्राडे हाई है एंड क्लोजिंग आई है सैंतालीस रुपये पचानवे पैसे पर। तो ये काफ़ी अच्छा इंडिकेशन है। कल अगर मान लीजिए स्टार्टिंग गैप अप मार्केट खुलता है या फिर स्टॉक 4860 के ऊपर खुलता है तो वो एक बहुत बढ़िया मूवमेंट की शुरुआत होगी एंड डेफिनेटली उसके बाद आपको 50 रुपीज़ तक के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं स्टॉक में। अड़सठ रुपये पचहत्तर पैसे का स्टॉक का बावन हफ्तों का आई है एंड करंटली 48 रुपीज़ के लेवल्स पर काउंटर स्ट्रगल कर रहा है। तो ज़रूर दोस्तों एक अच्छा खासा आपको करेक्शन रैली जो है, रिलीफ रैली जो है वो स्टॉक में देखने को मिल सकती है। वहीं डिलीवरी की बात करें तो कल दोस्तों आप देख सकते हैं चौपन लाख की वॉल्यूम थी और आज 75 लाख की वॉल्यूम है। तो डे बाय डे वॉल्यूम जो है वो इंक्रीज हो रही है, तो ये काफ़ी अच्छा इंडिकेशन है। एंड अगर अपन स्टॉक के फाइनेंशियल ओवरव्यू की बात करें तो आप देख सकते हैं दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का 2500 करोड़ का रेवेन्यू आया है एंड अभी भी कंपनी के जो एक्सपेंशन प्लान है उससे और आपको रेवेन्यू बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। एंड अगर अपन कंपनी के प्रॉफिट की बात करें तो दोस्तों 141 करोड़ के प्रॉफिट लॉस से कंपनी 14 करोड़ के प्रॉफिट में आई है। तो काफ़ी अच्छा कंपनी का ग्रोथ रहा है quarter on quarter. Definitely year on year basis पर कंपनी का प्रॉफिट घटा है, बट ओवरऑल कंपनी के रेवेन्यू में बढ़त है, कंपनी का profit Q on Q basis पर बढ़ा है एंड कंपनी अभी भी आपको प्रॉफिट में आती हुई देखने को मिल रही है। वहीं अगर अपन कंपनी की ईपीएस की बात करें तो कंपनी की ईपीएस 0.66 नेगेटिव थी लास्ट क्वार्टर में एंड इस क्वार्टर में 0.07 पॉजिटिव है। तो ये भी एक बहुत बढ़िया इंडिकेशन है कि स्टॉक में आपको अपट्रेंड देखने को मिलेगा। वहीं अगर अपन स्टॉक की रेजिस्टेंस की बात करें तो ये रेजिस्टेंस क्लियर, ये रेजिस्टेंस क्लियर, मेनली ये रेजिस्टेंस है और अड़तालीस रुपये साठ पैसे का रेजिस्टेंस है। ये अगर लेवल स्टॉक क्लियर कर देगा तो सबसे पहला टारगेट 49 का, दूसरा टारगेट पचास रुपए का स्टॉक में जरूर आता हुआ देखने को मिल सकता है। सेंटीमेंट्स की बात करें तो 87% लोग बुलिश है, 13% लोग बियरिश है। तो रिटेल सेंटीमीटर तो दोस्तों अप ट्रेंड का इशारा कर रहा है और I think so जिस हिसाब से स्टॉक करेक्ट हुआ है यहाँ से definitely chances are very high कि स्टॉक आपको तेजी करके दिखा सकता है। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं स्टॉक के इंटरडे के चार्ट्स पर और कल के एंड लॉन्ग टर्म के टारगेट्स पर चर्चा करते हैं। तो फ्रेंड्स अपन स्टॉक के चार्ट्स पर आ गए और आप देख सकते हैं सितंबर में कंपनी ने तेज़ी करी। सितंबर में आप देख सकते हैं स्टॉक ने लगभग दोस्तों तो इसी 48 49 के लेवल से 68 रुपीज़ के हाई देखे, फिर गिरावट करी एंड करेंटली वापस से उसी जोन्स पर स्टॉक आ चुका है। एंड अगर अपन दोनों सिनेरियो को देखें तो इस टाइम पर कंपनी का 141 करोड़ का घाटा था एंड इस क्वार्टर में कंपनी का 14 करोड़ का प्रॉफिट है। तो आप देख सकते हैं कंपनी के डायमेंशंस बिल्कुल बदलते हुए देखने को मिले। तो ये दिखाता है कि दोस्तों स्टॉक में एक इन्वेस्टमेंट का काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी नजर आती हुई देखने को मिल रही है। अगर अपन ट्रेंड लाइन की बात करें तो ट्रेंड लाइन का जो सपोज स्टॉप लॉस आ रहा है स्टॉक में वो लगभग दोस्तों अराउंड दिस लेवल 45 का लेवल आ रहा है। तो देख लीजिए दोस्तों 40 लाइन 45 आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टॉप लॉस होगा स्टॉक के अंदर। एंड हाइयर साइड पर जो रेजिस्टेंस फेस आउट हो रहा है वो हो रहा है दोस्तों चौपन रुपये के आसपास, चौपन नहीं छप्पन रुपये के आसपास। एक बार अगर छप्पन रुपये का लेवल शेयर तोड़ देगा तो इमीडिएटली आपको साठ रुपये एंड पैंसठ रुपये एंड सत्तर रुपये तक के टारगेट स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। तो ये था दोस्तों लॉन्ग टर्म आउटलुक। अब अगर कल की बात करें तो कल मेरी यही सलाह है दोस्तों अड़तालीस रुपये साठ पैसे के लेवल का वेट करेंगे। अगर वो लेवल शेयर इंट्राडे में तोड़ दे तो खरीद कर चले स्टॉक को। और मेरा लक्ष्य जो है वो कल के दिन वो पचास रुपये का है। पचास रुपये तक के लक्ष्य के साथ आप shree renuka sugar में खरीदारी करके चल सकते हैं। एंड और भी कोई क्वेरी है तो ज़रूर मेरे को आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you for watching this video.